हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि BA political science honours के स्टूडेंट्स या फिर बीए प्रोग्राम के या फिर एमए के स्टूडेंट्स हैं और वो भारतीय राजनीतिक विचारकों के विचार पढ़ रहे हैं। तो आज की नई वीडियो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, स्पेशली वे सभी स्टूडेंट्स जो 6th semester के स्टूडेंट्स हैं और political science honours के स्टूडेंट्स हैं। तो नाउ यहाँ पर हम सबसे पहली बात तो आप लोगों को ये क्लियर कर दें कि अब तक हमने आप सभी के लिए पार्ट 1 वीडियो में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जो थे उनके जो जीवन परिचय या उनकी कौन-कौन सी रचनाएं थी, उन्होंने कौन-कौन से कार्य किए, इसके बारे में हम डीप से बात कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के सामाजिक न्याय पे क्या उनके विचार हैं, क्या विचार नहीं है। तो सबसे पहले सामाजिक न्याय का उनके अनुसार क्या अर्थ है पहले हम ये समझेंगे, और इसके बाद हम ये समझेंगे कि उन्होंने सामाजिक न्याय को स्थापित करने में अपनी क्या भूमिका निभाई है। क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी है, ये जो पूरा आंसर है वो 6 पेज का है, लेकिन कभी भी अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो फिर भी मैं आप लोगों के लिए कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए सेकंड पार्ट भी लाऊं और उसके अंदर आप लोगों को अच्छे तरीके से कंप्लीट करवा दूं, क्योंकि इसमें 3 पॉइंट आप लोगों के लिए जो न्याय स्थापित करने के लिए 3 प्रोसेस इन्होंने और बताए उसके बारे में भी बात करी है, लेकिन और भी कुछ पॉइंट्स हैं वो आपको अगली वीडियो में मिलेगी। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं इन्होंने अपने सामाजिक न्याय के विषय पे क्या बात कही है। तो न्याय का इन्होंने अर्थ बताया है कि भाई न्याय एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें व्यक्ति का आचरण समाज के व्यापक हितों से तालमेल खाता है। न्याय क्या है कि एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें एक व्यक्ति का जो आचरण है वो समाज के ज़्यादातर व्यक्तियों से मेल खाता है। स्वभाव से व्यक्ति का आचरण कैसा है, ऐसा है कि वो सिर्फ अपने आवश्यकताओं, अपनी ज़रूरतों को या फिर अपने स्वार्थों के बारे में ही सोचता है। और न्याय तभी होगा जब समाज में हर एक व्यक्ति का विकास हो और बिना किसी विक-, अ, बाधा के हर एक व्यक्ति अपना विकास कर सके, तो वो न्याय कहलाता है। इन शॉर्ट में कहूँ तो यहाँ तक आप लोगों को ये बात याद रखनी है कि न्याय की एक ऐसी व्यवस्था होती है जिसमें ज़्यादातर लोग व्यापक रूप से क्या करते हैं, एक दूसरे से तालमेल बिठाते हैं। होपफुली आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में अब हम बात करेंगे समानता और स्वतंत्रता के बारे में। तो भाई समानता और स्वतंत्रता के बगैर न्याय बिल्कुल भी स्थापित नहीं हो सकता, ये एक दूसरे से जुड़े हुए तीनों शब्द हैं। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 38 में सामाजिक न्याय को इस तरीके से परिभाषित किया गया है कि भाई सामाजिक न्याय एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक राष्ट्रीय जीवन स्तर पर सभी संस्थाओं के अनुरूप हो, यानी वहाँ पर हर किसी की भागीदारी को सुनिश्चित किया जाए और हर एक व्यक्ति उन आचरणों का, उन व्यवहारों का सफलतापूर्वक प्रयोग कर सके।
इस अनुच्छेद के अनुसार ये कहा गया है कि भाई राज्य को क्या है, कल्याणकारी कार्य करने चाहिए और वो ऐसा ना सोचें कि ये सिर्फ अपने लोगों के लिए कार्य करेगा या अपने लोगों के लिए कार्य नहीं करेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो अनुच्छेद है, इस अनुच्छेद के अनुसार न्याय एक ऐसी व्यवस्था है जिसे राज्य से हम अलग नहीं कर सकते। भारत के संदर्भ में सामाजिक न्याय का अर्थ है कि भाई भारत में किसी भी व्यक्ति से जाति, धर्म, लिंग, भाषा या फिर उसके जन्म स्थान आदि के आधार पर शोषण नहीं किया जाएगा, उसका कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। हर एक व्यक्ति को अपने आत्मविकास करने के लिए बराबर साधन मिलने चाहिए, किसी भी व्यक्ति का शोषण ना हो, इस चीज़ को सुनिश्चित किया जाए। हर एक व्यक्ति को अपने साध्य या अपनी आवश्यकताएँ जो हैं उसको पूर्ति करने के लिए उसे साधन मिलने चाहिए। हर एक व्यक्ति को विकास करने के लिए अपने उपयुक्त अवसर मिलने चाहिए। इसके अलावा भारत में सदियों से अनेक ऐसी जातियाँ रहती थी जिनका शोषण दमन बड़ी जातियों के द्वारा किया जाता था और उनमें से अंबेडकर जी भी थे जिन्होंने बचपन में बहुत सारी यातनाओं का भी सामना करना पड़ा था उन्हें। यहाँ तक कि कई जातियाँ ऐसी हैं जिन्हें अछूत के रूप में देखा जाता है। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के बीच में हुए भक्ति आंदोलनों ने दलित को मुक्ति का मार्ग खोजा। यानी अगर हम बात करें पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन हुए थे जिसमें कबीर, गुरु नानक देव, है ना, दादू या फिर मलुक दास, इन्होंने क्या किया था, समाज में जो दलित वर्ग है या जो हिंदू मुस्लिम का जो भेदभाव है उसको समाप्त करने की बात करी थी और मनुष्य के बीच में मनुष्य की समानता स्थापित हो, इस बात पे इन्होंने जोर दिया था। साथ ही साथ इन्होंने ये भी सुनिश्चित किया था कि भाई मंदिरों में हर एक व्यक्ति जा सकता है क्योंकि मंदिरों में भगवान बसते हैं और मनुष्य को अपने ईश्वरों को अपने इच्छानुसार पूजने का पूरा अधिकार होना चाहिए। सिर्फ उच्च जाति वाले लोग कई बार क्या करते थे, जो गरीब लोग हैं, छोटी जाति के लोग हैं, उन्हें मंदिरों में प्रवेश करने नहीं देते थे या उन्हें शिक्षा के प्रति उदासीन रखते थे, उन्हें शिक्षा ग्रहण नहीं करने देते थे। तो भाई इस तरीके से हम ये देखते हैं कि भाई उन लोगों की इस सोच को परिवर्तन करने की बात करी और साथ साथ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने तो सामाजिक अध्याय के खिलाफ में एक जिहाद सा छोड़ दिया। मतलब जिहाद छेड़ने का मतलब यह है कि भाई ऐसे लोग जिनके साथ भेदभाव होता है, हमें उनके भेदभाव को मुक्त करवाना होगा। ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे व्यक्तियों का तभी विकास हो सकता है जब वो भेदभाव मुक्त समाज में रहे, जब वो अपने दमनकारी प्रवृत्तियों से आगे निकल के आए। तो आपको ये भी क्लियर हो गया होगा, ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था। अब इसके बाद में हम उन प्रयासों की बात करेंगे जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने कहा था कि हमारे समाज में अगर ये सारी व्यवस्थाएँ हो तो क्या हो सकता है, भेदभाव समाप्त हो सकता है। सबसे पहले उन्होंने एक तो वर्ण व्यवस्था और कर्मफल के सिद्धांत की आलोचना करी। वर्ण व्यवस्था के तहत ही दलित जातियाँ या उपजातियाँ बटी हुई थी जिनके साथ में शोषण, भेदभाव या फिर अछूत जिन्हें समझा जाता था। तो इन्होंने सबसे पहले तो वर्ण व्यवस्था के खिलाफ या वर्ण व्यवस्था का खंडन किया है। दूसरा, इन्होंने कर्मफल के सिद्धांत का भी खंडन किया है।
आपको एक कॉन्सेप्ट याद रखना है कि महात्मा गांधी जी और अंबेडकर जी दोनों के विचार बहुत हद तक मिलते थे, परंतु वर्ण व्यवस्था और जो पुनर्जन्म की बात है उसमें दोनों के विचार एक दूसरे से विपरीत हैं। गांधी जी का कहना था कि व्यक्ति जो है अपने कर्मों का फल इसी जन्म में भोगता है और जो इस जन्म में कर्मों का फल है वो उसका फल आपको अगले जन्म में भी मिलेगा। पिछले जन्म का जो कर्मों का फल है वो इस जन्म में भी भोग रहे हो आप। तो अंबेडकर जी का कहना था अगर हर एक व्यक्ति इस दर्शन को स्वीकार करेगा, है ना, तो वो क्या सोचेगा कि भैया मैं तो, मेरा जीवन तो व्यर्थ है, मैंने तो कुछ पाप करे, और वो कभी भी अपनी स्थिति को सुधारने की कोशिश नहीं करेगा। इसीलिए हम देखते हैं कि गांधी जी के इस विचार को कभी भी अंबेडकर जी ने स्वीकार नहीं किया और उन्होंने कहा हमेशा ही कि कर्मफल की जाति या जो जाति प्रथा है उसके अंदर हमें नहीं मानना चाहिए। व्यक्ति के मनुष्य उनके कर्मों के हिसाब से उनका जन्म नहीं होता। ऐसा नहीं है कि आपने अच्छे कर्म किए तो आप बड़ी जाति में हो, किसी ने खराब कर्म किए तो वो छोटी जाति में, ऐसा नहीं है। तो ये कहता है कि ये तो हमारा व्यवहार और हमारी, हमारे व्यवहार की बात है। अगर हम आज के समय में देखें तो ये जो कर्मफल का सिद्धांत है वो बिल्कुल ही ख़त्म सा होता जा रहा है। आजकल कोई भी कर्मफल के सिद्धांत को नहीं मान रहा। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का मानना था कि दलित उनकी उदारता पर भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि जो गांधी जी है उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने यही बात कही थी कि व्यक्ति जो है, व्यक्ति विशेष अगर आज उसको संकट में है तो उसका कारण है उसका पिछला जन्म, क्योंकि पिछले जन्म में उसने कुछ गलत काम किए हैं। इसीलिए आप हमेशा क्या करें, अच्छे कर्मों को करें। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने उनके इस विचार को आलोचनीय किया था। डॉक्टर अंबेडकर जी ने क्या किया था, दलितों को तीन शिक्षाएं दी थी। उन्होंने कहा था अपने बच्चों को स्कूल भेजो, बिना शिक्षा के वो अपने जीवन में विकास नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ उन्होंने कहा था कि बच्चे कभी भी मदिरा पान ना करें, इससे शरीर की, स्वास्थ्य की, आचरण की, पैसे की, तीनों की हानि होती है। दूसरा इन्होंने ये कहा था। और अगला कहा था कि समाज में हर एक व्यक्ति के साथ एक जैसा व्यवहार होना चाहिए। उन्होंने 1945 में उन्होंने अपनी एक संस्था की भी, एक सोसाइटी की भी स्थापना करी थी, जिसमें महाराष्ट्र में दलितों के लिए कॉलेज में एंट्री की बात करी थी उन्होंने कि भाई दलित के लोगों को भी समाज में समानता का अधिकार मिलना चाहिए और उन्हें भी पढ़ाई में अधिकार मिलना चाहिए। दूसरा, जाति प्रथा का उन्मूलन। इन्होंने क्या किया था, जाति प्रथा का उन्मूलन किया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मनु की जाति व्यवस्था का खंडन किया है, क्योंकि मनु के अनुसार जाति लोगों, कुछ लोग कहते हैं कि भाई मनु ने जाति व्यवस्था को बनाई, बल्कि अंबेडकर जी कहते हैं कि जाति व्यवस्था मनु ने नहीं बनाई, बल्कि ना ही वो इनको बना सकते हैं, ना ही वो उनके पोषक थे। जाति व्यवस्था का जन्म मनुष्य ने, ब्राह्मणों ने अपनी चतुराई से एक ऐसे समाज की स्थापना करी है जिसके ज़रिए वो व्यापक तौर पे छोटी जाति या छोटे निम्न कुल में जो लोग पैदा होते हैं उनका आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से और राजनीतिक रूप से उनका शोषण किया जा सके।
साथ ही साथ जाति विदेश के विद्वेष के कारण, विद्वेष का मतलब होता है कि भाई जाति में जो कमी है, जाति प्रथा में जो कमी है, वो हिंदू कभी भी एक ना हो सके और साथ साथ एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं और मनुष्य जो है वो अपना विकास कभी भी नहीं कर पाता। इसका लाभ हमेशा अमीर या ऐसे लोग के ब्राह्मणों को मिला है जिन्होंने समाज में इस जाति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए अपनी भूमिका सुनिश्चित करी थी। उन्होंने कहा था जात पात जो है ये राष्ट्र राष्ट्र की प्रगति के मार्ग में विनाश का कारण है और सबसे बड़ा दानव है। आर्थिक विकास तभी होगा जब हम अपनी जाति प्रथा को बुलाकर हम सबके विकास और सबकी बात करने के लिए सामने आएंगे। तीसरी बात है छुआछूत और जात पात पर इन्होंने पाबंदी की बात करी थी। उन्होंने कहा था कि भैया जो अंबेडकर जी थे उन्होंने कहा था कि समाज में हर एक व्यक्ति को विकास तभी होगा जब वो छुआछूत समाज में ख़त्म होगा, क्योंकि दलित जो लोग हैं उनके पिछड़े का सबसे पिछड़ने का सबसे कारण यही था कि वो शूद्र समाज में जन्मे हुए थे और थोड़े से गंदे काम वो करते थे, जिसकी वजह से उन्हें क्या क्या समझने जाने लगा था, गलत समझा जाने लगा था और उनसे छुआछूत या फिर हम कह सकते हैं कि निचले कोटि का कार्य करते थे, जिसकी वजह से उनके साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव होता था। कई तरीके के भेदभाव होता था, जैसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी स्कूल में जब शिक्षा ग्रहण कर रहे थे तो उनको एक उत्तर आता हुए भी वो उत्तर नहीं दे पाते। क्यों नहीं दे पाते? क्योंकि आगे अमीर जाति के लोग बैठे हुए थे और उनके भोजन की टिफ़िन रखे हुए थे, इसीलिए तो उन्होंने शूद्रों के प्रति होने वाले व्यवहार के व्यवहार को भी परिवर्तन करने की बात करी है और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने इसको उपयुक्त माना है। इसके साथ साथ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने महात्मा गांधी की जो विचार है, महात्मा गांधी के जो थॉट्स हैं, उन्होंने इस पे भी प्रहार किया है। उन्होंने कहा है कि भाई हरिजन जो है हमारे समाज में अल्पसंख्यक है और जो बहुजन जो है वो क्या है, दुर्जन है। तो दुर्जन कई बार क्या करते हैं, अल्पसंख्यकों पर अपना प्रभाव बना लेते हैं और अपना प्रभाव बनाने के बाद में उनका शोषण करते हैं। तो हमें समाज में समानता लानी होगी, हमें समाज को एकग्रता से सबको सर्वांगीण सबका विकास करना होगा। तो होपफुली आप सभी को आज की इस नई वीडियो से बहुत वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग पार्ट सेकंड आएगा जिसमें मैं आप लोगों को अभी तो तीन पॉइंट हुए हैं, जिसमें चार पॉइंट और पाँच पॉइंट आप लोगों को मैं कराऊंगा। मुझे ऐसा लगता है आज की इस नई वीडियो से आप लोगों को बहुत वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप इस तरीके से हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।